अभी हाल ही में यूनेस्को ने 11 देशों में 11 नए स्थलों को biosphere reserve बी आर के रूप में नाम निर्दिष्ट करने की मंजूरी दी है और इस प्रकार विश्व में biosphere reserve के नेटवर्क में अब 136 देशों के सात सौ उनसठ स्थल शामिल हो गए हैं। तो आप लोग इनके बारे में एक सामान्य जानकारी जरूर रखा करिएगा और इनसे क्वेश्चंस इस तरह के टॉपिक से आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगर हम लोग यूनेस्को की बात करें तो the United Nations Educational Scientific and Cultural Organisations की बात हो रही है। 16 नवंबर 1945 में इसकी स्थापना हुई थी। पेरिस फ्रांस में आप लोगों को इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। देखिए ये हमारा प्यारा भारत है, यहाँ आप लोगों को फ्रांस देखने को मिल जाएगा। तो यूनेस्को biosphere reserve सूची में शामिल नए स्थल कौन-कौन से हैं, इनके जरूर नाम याद रखिएगा। Camp, Kempen Broek trans boundary biosphere reserve Belgium kingdom of Netherland में देखने को मिलेगा। ड्रेन नॉर्टे चोकोनो biosphere reserve ये कोलंबिया में देखने को मिलेगा। मैड्रे डी लास अगुला अगुआस biosphere reserve ये डोमिनिकन गणराज्य में देखने को मिलेगा। न्यूमी biosphere reserve गाम्बिया में देखने को मिलेगा। कोलियू गिनी biosphere reserve इटली में देखने को मिलेगा। Julian Alps trans boundary biosphere reserve Italy Slovenia में देखने को मिलेगा। खार उस लेक biosphere reserve ये मंगोलिया में देखने को मिलेगा। ये आपा अपायाओस biosphere reserve ये फिलीपींस में देखने को मिलेगा। चांगयोंग biosphere reserve ये कोरिया गणराज्य में देखने को मिलेगा। वेल डी अरन biosphere reserve ये स्पेन में देखने को मिलेगा। इराती biosphere reserve ये स्पेन में देखने को मिलेगा। इनके नाम आप लोग जरूर याद रखिएगा, क्वेश्चंस पूछ लेगा आपसे। अब आपके मन में एक और सवाल आता है इसमें कि आखिर ये biosphere reserve होता क्या है। तो आप देखिए biosphere reserve की बात करें तो संयुक्त राष्ट्र शैक्षणिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन द्वारा प्राकृतिक और सांस्कृतिक परिदृश्यों के महत्वपूर्ण स्थलों के लिए दिया गया एक अंतर्राष्ट्रीय पदनाम है और जिसमें स्थलीय या फिर तटीय समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र के बेहद क्षेत्र अथवा दोनों का संयोजन शामिल होता है। biosphere reserve प्रकृति के संरक्षण के साथ आर्थिक और सामाजिक विकास तथा समृद्ध सांस्कृतिक मूल्यों के रखरखाव को संतुलित करने का प्रयास करता है और इस प्रकार biosphere reserve मनुष्य और प्रकृति दोनों के लिए विशेष वातावरण है तथा इन इस मत का सर्वोत्तम उदाहरण है कि किस प्रकार मनुष्य एवं प्रकृति का एक दूसरे की आवश्यकताओं को पूरा करते हुए सहस्तित्व संबंध।
biosphere reserve घोषित किए जाने हेतु मानदंड कौन से हैं? तो संबंधित स्थल में प्रकृति संरक्षण के दृष्टिकोण से संरक्षित न्यूनतम विक्षुब्ध क्षेत्र होना चाहिए। संपूर्ण क्षेत्र एक जैविक जैव भौगोलिक इकाई के समान होनी चाहिए और उसका क्षेत्र इतना विस्तृत होना चाहिए कि वह परिस्थिति तंत्र के सभी पोषण स्तरों का प्रतिनिधित्व कर रहे जीवों की संख्या को बनाए रखे। स्थानीय समुदायों की भागीदारी और जैव विविधता संरक्षण में उनके ज्ञान का उपयोग। ऐसा क्षेत्र जिसमें परंपरागत जनजातीय या फिर ग्रामीण स्तरीय जीवन यापन के तरीकों को संरक्षित रखने की क्षमता हो, ताकि पर्यावरण का सामंजस्यपूर्ण सहयोग क्या उपयोग किया जा सके। biosphere reserve के कार्य क्या होते हैं? तो संरक्षण तो biosphere reserve के अनुवांशिक संसाधनों, स्थानीय प्रजाति, प्रजातियों, पारिस्थितिक तंत्र और परिदृश्य का प्रबंधन, वन्य जीवों के साथ आदिवासियों की संस्कृति और रीति रिवाजों का भी संरक्षण। विकास की बात करें तो आर्थिक और मानवीय विकास को बढ़ावा देना जो समाजशास्त्रीय तथा पारिस्थितिकी स्तर पर स्थायी हो। यह सतत विकास के तीन स्तंभों को सुदृढ़ करता है, सामाजिक, आर्थिक और पर्यावरण संरक्षण। लॉजिस्टिक तो biosphere reserve स्थानीय, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय संरक्षण एवं सतत विकास के संदर्भ में शोध कार्यों, पर्यावरण शिक्षा, प्रशिक्षण और निगरानी को बढ़ावा देता है। biosphere reserve परियोजना क्या है, इसके बारे में जान लीजिए। तो भारत सरकार ने 1986 में biosphere reserve योजना शुरू की थी और यूनेस्को एमएबी कार्यक्रम द्वारा निर्देशित है, क्योंकि भारत एमएबी द्वारा समर, समर्थित भूदृश्य दृष्टिकोण का हस्ताक्षर करता है। और इस योजना के अंतर्गत उत्तर पूर्वी क्षेत्र के राज्यों, तीन हिमालयी राज्यों को नब्बे अनुपात दस के अनुपात में तथा अन्य राज्यों को रखरखाव, कुछ वस्तुओं का सुधार और विकासशील के लिए साठ अनुपात चालीस के अनुपात में वित्तीय सहायता दी जाती है। और राज्य सरकार प्रबंधन कार्य योजना तैयार करती है, जिनका अनुमोदन और निगरानी का कार्य केंद्रीय एमएबी सहमति द्वारा किया जाता है। यह योजना पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा क्रियान्वित की जाती है। भारतीय रिजर्व के तीन जोन कौन कौन से हैं, इन्हें भी देख लीजिए। कोर जोन, ये आप देखिए, यह biosphere reserve का सबसे संरक्षित क्षेत्र है और इसमें स्थानिक पौधों और जानवर हो सकते हैं और इस क्षेत्र में अनुसंधान प्रक्रियाएं जो प्राकृतिक प्रक्रियाओं प्राकृतिक क्रियाओं एवं वन्य जीवों को प्रभावित ना करे की जा सकती है। एक एक कोर क्षेत्र एक ऐसा संरक्षित क्षेत्र होता है जिसमें ज्यादातर वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के तहत संरक्षित बेनियमित राष्ट्रीय उद्यान या फिर अभ्यारण्य शामिल होते हैं और इसे मानवीय हस्तक्षेप से मुक्त रखा गया। एक बफर जोन आप देखते हैं, कोर क्षेत्र के चारों ओर का क्षेत्र तथा इसकी गतिविधियों का प्रबंधन इस प्रकार किया जाता है कि यह कोर जोन को उसकी प्राकृतिक स्थिति में संरक्षित रखने में मदद करता है और इसमें सीमित पर्यटन, मछली पकड़ना, चराई शामिल आदि शामिल है। इस क्षेत्र में मानव का प्रवेश कोर क्षेत्र की तुलना में अधिक एवं संक्रमण क्षेत्र की तुलना में कम होता है। अनुसंधान और शैक्षिक गतिविधियों को प्रोत्साहन किया जाता है इसमें। देख लीजिए।
और संक्रमण क्षेत्र की बात करें तो यह biosphere reserve का सबसे बाहरी हिस्सा होता है, यह सहयोग का क्षेत्र है और जहां मानव उद्यम संरक्षण सद्भाव से किए जाते हैं। इसमें बस्तियां, फसलें, प्रबंधित जंगल, मनोरंजन के लिए क्षेत्र तथा अन्य आर्थिक उपयोग क्षेत्र शामिल होते हैं। भारत में अगर हम लोग biosphere reserve क्या है तो 2024 तक भारत में 18 अधिसूचित biosphere reserve हैं, 12 यूनेस्को के एम ए बी द्वारा मान्यता प्राप्त हैं। इन्हें देख लीजिए, ये अधिसूचना का वर्ष हो गया, नाम हो गया, राज्य हो गया, क्षेत्रफल हो गया और क्या एम ए बी मान्यता प्राप्त है। तो 1986 में नीलगिरी biosphere reserve, ये तमिलनाडु में आप देखते हैं कि पच्चीस सौ पच्चीस सौ सैंतीस किलोमीटर और केरल में चौदह सौ पचपन, कर्नाटक में पंद्रह सौ, ये आप देखेंगे सत्ताईस है। टोटल क्षेत्रफल वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है पचपन सौ बीस, पाँच हजार पाँच सौ बीस। ये क्या एम ए बी मान्यता प्राप्त है? बिल्कुल है। उन्नीस सौ अट्ठासी ये नंदा देवी biosphere reserve उत्तराखंड में देखने को मिलेगा, अंठावन सौ साठ वर्ग किलोमीटर में, एम ए बी में ये मान्यता प्राप्त है, बिल्कुल है। उन्नीस सौ अट्ठासी में नौकरेक biosphere reserve ये मेघालय में देखने को मिलेगा, आठ सौ बीस वर्ग किलोमीटर में है। क्या एम ए बी मान्यता प्राप्त है? बिल्कुल है। उन्नीस सौ नवासी में ये आप देखिए मन्नार की खाड़ी biosphere reserve तमिलनाडु में देखने को मिलेगा, दस हजार पाँच सौ वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है और एम ए बी मान्यता प्राप्त है, बिल्कुल है। ये ये उन्नीस सौ नवासी में सुंदरबन biosphere reserve पश्चिम बंगाल में देखने को मिलेगा, नौ हजार छह सौ तीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है और एम ए भी मान्यता प्राप्त है, बिल्कुल है। ये उन्नीस सौ नवासी में आप देखिए मानस biosphere reserve असम में देखने को मिलेगा, अट्ठाईस सौ सैंतीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। क्या ये एम ए बी मान्यता प्राप्त है? बिल्कुल नहीं है। क्या? बिल्कुल नहीं है। उन्नीस सौ नवासी में आप देखिए great Nicobar biosphere reserve Andaman Nicobar द्वीप समूह में देखने को मिलेगा, आठ सौ पचासी वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। एम ए बी मान्यता प्राप्त है? बिल्कुल है। उन्नीस सौ चौरानवे में सिमिल सिमलीपाल biosphere reserve उड़ीसा में देखने को मिलेगा, चार हजार तीन सौ चौहत्तर वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। क्या एम ए बी मान्यता प्राप्त है? हाँ बिल्कुल है। उन्नीस सौ संतानवे में डिब्रू सैखोवा biosphere reserve असम में है, सत्रह सौ पैंसठ वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। क्या एम ए बी मान्यता प्राप्त है? बिल्कुल नहीं है। उन्नीस सौ अंठानवे दिहांग दिबांग biosphere reserve अरुणाचल प्रदेश में देखने को मिलेगा, पाँच हजार एक सौ बारह वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। ए एम ए बी मान्यता प्राप्त है? नहीं है बिल्कुल। उन्नीस सौ निन्यानवे में पचमढ़ी biosphere reserve मध्य प्रदेश में देखने को मिलेगा, चार हजार नौ सौ बयासी वर्ग किलोमीटर में है, एम ए बी मान्यता प्राप्त है। और 2000 में आप देखें सन 2000 में कंचनजंगा biosphere reserve सिक्किम में देखने को मिलेगा, छब्बीस सौ बीस वर्ग किलोमीटर में है और ये आपका एम ए बी मान्यता प्राप्त है, बिल्कुल है। 2001 में अगस्त मलाई biosphere reserve केरल तमिलनाडु में देखने को मिलेगा, पैंतीस सौ वर्ग किलोमीटर में है, ए एम ए बी मान्यता प्राप्त है, बिल्कुल है। 2005 में अचानक मार अमरकंटक biosphere reserve मध्य प्रदेश में देखने को मिलेगा, अड़तीस सौ पैंतीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, ए एम ए बी मान्यता प्राप्त है, बिल्कुल है।
2008 में कच्छ का रण biosphere reserve सबसे बड़ा क्षेत्र है, गुजरात में बारह हजार चार सौ चौवन वर्ग किलोमीटर में। ये एम ए बी मान्यता प्राप्त है? बिल्कुल नहीं है। क्या? बिल्कुल नहीं है। 2009 में आप देखिए cold desert biosphere reserve Himachal Pradesh में 7,770 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। एम ए बी मान्यता प्राप्त है? बिल्कुल नहीं है। 2010 में शेषचलम हिल्स biosphere reserve Andhra Pradesh में देखने को मिलेगा, 4,755 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। क्या ये एम ए बी मान्यता प्राप्त है? बिल्कुल नहीं है। 2011 में panna biosphere reserve Madhya Pradesh में देखने को मिलेगा, 543 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। क्या एम ए बी मान्यता प्राप्त है? बिल्कुल है। biosphere reserve की अंतर्राष्ट्रीय स्थिति क्या है, इसे भी जान लीजिए। तो यूनेस्को ने विकास और संरक्षण के बीच संघर्ष को कम करने के लिए प्राकृतिक क्षेत्रों को biosphere reserve नाम दिया है। biosphere reserve को राष्ट्रीय सरकार द्वारा नामित किया जाता है, जो यूनेस्को के man and biosphere M A B कार्यक्रम के तहत न्यूनतम मानदंडों को पूरा करता है। biosphere reserve की विश्व नेटवर्क की कुल संख्या सात सौ उनसठ है, जो 136 देशों में है। और कुल आप देखिए कितना चौहत्तर लाख बयालीस हजार वर्ग किलोमीटर को कवर करती हैं। विश्व भर में लगभग 275 मिलियन लोग biosphere reserve में रहते हैं। एम ए बी रिजर्व का रिजर्व कार्यक्रम के अंतर्गत भारत के कुल 12 biosphere reserve अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता प्राप्त हैं। ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। अब आप लोग बार बार ये एम ए बी सुन रहे हैं ना, ये आखिर क्या है? इसकी पहल made man and the biosphere की बात हो रही है, मैन एंड द बायोस्फीयर. इसकी पह, इसकी पहल वर्ष 1971 में यूनेस्को द्वारा की गई थी। यह एक अंतर सरकारी वैज्ञानिक कार्यक्रम है जिसका उद्देश्य लोगों और उनके पर्यावरण के बीच संबंधों में सुधार के लिए वैज्ञानिक आधार स्थापित करना है। एम ए बी कार्यक्रम का उद्देश्य लोगों और उनके पर्यावरण के बीच संबंधों में सुधार करना और प्राकृतिक एवं सामाजिक विज्ञान के एकीकरण को बढ़ावा देना है। इसने आर्थिक विकास के पर्यावरण अनुकूल नवीन एवं सांस्कृतिक रूप से उपयुक्त तकनीकों तक, तरीकों को प्रोत्साहन प्राप्त किया है। तो इस तरह से इतनी जानकारी जरूर रखा करिएगा, यूनेस्को के बारे में भी रखा करिएगा, इस तरह की साइट्स के बारे में भी रखा करिएगा। क्वेश्चंस पूछ लेता है, चाहे आप लोग सिविल सर्विस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या फिर आप लोग किसी स्टेट PCS one day exam की तैयारी कर रहे हो। और मैं आप लोगों से कहता भी हूँ कि आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो उसके कम से कम 4 से 5 साल पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखा करिएगा, उनका पैटर्न और सिलेबस भी आप लोग जाना करिएगा। कोई मेरे लिए सवाल हो, सुझाव हो तो बता सकते हैं। धन्यवाद।